नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर चंद्र प्रकाश वर्मा 27nakshatram से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे एक ऐसे उपाय की जो पांच ग्रहों की अशुभता को दूर करने वाला है। जी हाँ, यदि आपकी जन्मपत्रिका में इन पांच ग्रहों में से कोई भी ग्रह या ये सभी ग्रह अशुभ फल देने वाले हैं तो इस एक उपाय के करने से आपकी इन सभी ग्रहों के उपाय हो जाएंगे, इन ग्रहों से शुभ फल प्राप्त होंगे और इनकी अशुभता में कमी आएगी। तो इस पूरे वीडियो को देखते रहिए। अब चलते हैं अपने टॉपिक पर। पहले ग्रह की बात करते हैं तो वह है चंद्रमा। जी हाँ, चंद्र ग्रह। जैसे कि आप जानते हैं कि चंद्रमा मन का कारक है। चंद्रमा से मन या फिर कहें चित्त देखा जाता है। मन की भावनाओं पर चंद्रमा का कंट्रोल है। तो जो भी आपके इमोशंस हैं वे सभी चंद्रमा द्वारा नियंत्रित होते हैं। जिस व्यक्ति का चित्त ही सही ना हो उससे किसी भी चीज़ की उम्मीद नहीं की जा सकती है। तो यदि आपकी जन्मपत्रिका में चंद्रमा अशुभ फल दे रहे हैं, आपका मन विचलित है, कहीं पर लगता नहीं है, आप अधिक इमोशनल हैं, आप बहुत चंचल हैं, या फिर आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, चंद्रमा से अशुभ फल प्राप्त हो रहे हैं, तो आप यह उपाय अवश्य करें। आप प्रतिदिन दो से तीन बूंद गौमूत्र का सेवन करें, चाहे तो जल में या सीधे ही, और नहाने वाले जल में भी दो से तीन बूंद गौमूत्र डालकर प्रतिदिन स्नान करें। अब आते हैं अगले ग्रह पर। अगला ग्रह है शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह कामेच्छा के लिए जाना जाता है। सेक्स संबंधित कोई भी समस्या यदि आपको है, या तो आपकी रुचि नहीं है या फिर रुचि की अधिकता है, दोनों केसेस में शुक्र आपके अशुभ फल देने वाले होंगे, शुक्र दोषपूर्ण होंगे।
जितने भी सुख साधन की वस्तुएं हैं, जो भी समृद्धिशाली वस्तुएं हैं, उन सब पर शुक्र का अधिकार है। शुक्र द्वारा ही नियंत्रित होती हैं। यदि आपके शुक्र खराब हैं तो आप सुख वैभव की कामना नहीं कर सकते, उनकी पूर्ति नहीं कर सकते। यदि आपको यूरिनरी संबंधित कोई भी समस्या है तो भी शुक्र ही रिस्पॉन्सिबल हैं। यदि आपको धन धान्य की कमी है तो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से आपके शुक्र अशुभ फल देने वाले हैं। इसके लिए आप दो से तीन बूंद गौमूत्र जल में डालकर रोज स्नान करें और दो से तीन बूंद गौमूत्र का प्रतिदिन सेवन करें। तीसरा ग्रह है शनि ग्रह। शनि ग्रह स्थायित्व का प्रतीक है। शनि से स्थिरता आती है, फिर वह चाहे आपका कार्य क्षेत्र हो या कुछ और। यदि आपके शनि ग्रह सही नहीं है तो आपका कार्य क्षेत्र भी काफी बदलाव वाला होगा। कभी यह काम करेंगे, कभी वह काम करेंगे, और समय से पहले ही आप वृद्ध भी दिखने लगते हैं। शनि ग्रह को वृद्ध ग्रह भी कहा जाता है। यदि शनि सही नहीं है तो आप चिड़चिड़े स्वभाव के भी हो सकते हैं। तो शनि की शुभता के लिए, शनि से शुभ फल प्राप्ति के लिए प्रतिदिन दो से तीन बूंद गौमूत्र का सेवन करना चाहिए और दो से तीन बूंद गौमूत्र जल में डालकर स्नान करना चाहिए। अब आते हैं चौथे ग्रह पर। चौथा ग्रह है राहु ग्रह। राहु का नाम सुनते ही सभी अलर्ट हो जाते हैं, क्योंकि राहु बहुत ही चमत्कारिक ग्रह हैं। यह जितनी तेजी से आपको नीचे से ऊपर ले जाते हैं, उससे भी अधिक तेजी से ऊपर से नीचे लाने में इनको तनिक भी देर नहीं लगती है। राहु मन को भ्रमित भी करते हैं। ये ऐसा भ्रमजाल फैला देते हैं कि व्यक्ति इसी में फंसा रह जाता है। उस व्यक्ति को वास्तविकता और भ्रम में अंतर समझ में ही नहीं आता है। ये इतने बड़े-बड़े प्लान बनवाते हैं, परंतु यदि ये अशुभ हैं तो वह प्लान पूर्ण करने के लिए व्यक्ति उतना कर्मठ ही नहीं रहता। प्लान बनाता है लेकिन करता नहीं है।
अशुभ राहु से प्रभावित व्यक्ति बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है। गुस्सा उसकी नाक पर होता है। वह बहुत जल्दी उग्र स्वभाव का हो जाता है। किसी से लड़ाई झगड़ा करने में किंचित मात्र भी देरी नहीं करता है। ऐसा व्यक्ति के साथी संगाती अच्छे नहीं होते, कुसंगति में पड़ जाता है, यह नशे का भी शिकार हो जाता है। तो यदि आपके राहु अशुभ फल देने वाले हों तो इनसे शुभता प्राप्त करने के लिए और अशुभता में कमी के लिए दो से तीन बूंद गौमूत्र प्रतिदिन सेवन करें, चाहे तो जल के साथ या सीधे ही, और दो से तीन बूंद ही गौमूत्र जल में डालकर स्नान कर सकते हैं। इससे आपको चमत्कारिक लाभ बहुत जल्द ही प्राप्त होंगे। अब हम बात करते हैं पांचवें ग्रह की, वह है केतु ग्रह। जी हाँ, केतु ग्रह यह भी राहु की तरह ही छाया ग्रह है। यह भी उन्मादी ग्रह है। केतु ग्रह जिस भी भाव में होता है जन्मपत्रिका में, उस भाव से संबंधित वस्तु के प्रति व्यक्ति कभी भी संतुष्ट ही नहीं हो पाता है। जैसे यदि ये सप्तम भाव में है तो व्यक्ति अपने विवाह से कभी संतुष्ट नहीं होगा। यदि केतु दसम भाव में है तो अपने बिजनेस से, अपने करियर के क्षेत्र में जो भी वह व्यक्ति काम करता है उससे वह व्यक्ति कभी भी संतुष्ट हो ही नहीं पाता है। यह आपको संन्यास की तरफ भी ले जाने वाले ग्रह हैं। तो यदि केतु आपको अशुभ फल दे रहे हैं तो इनसे शुभता प्राप्ति के लिए आपको दो से तीन बूंद, मात्र दो से तीन बूंद गौमूत्र का प्रतिदिन सेवन करना चाहिए और दो से तीन बूंद गौमूत्र को जल में डालकर प्रतिदिन स्नान करना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने अभी पांच ग्रहों को देखा, चंद्रमा, शुक्र, शनि, राहु और केतु। ये पांच ग्रह, इन सब के लिए एक ही उपाय है, गौमूत्र। ऐसे तो बहुत से उपाय हैं, लेकिन यह बहुत ही प्रभावशाली उपाय है और इसके रिजल्ट हमने बहुत देखे हैं। इसमें बहुत शीघ्र से शीघ्र आपको शुभ फल प्राप्त होने शुरू हो जाते हैं। यदि आप यह उपाय नियमित करते हैं तो बहुत शीघ्र ही आपको इन ग्रहों के अशुभ फलों में कमी देखने को मिलेगी और शुभ फल प्राप्त होने शुरू हो जाते हैं। देखने को तो यह एक बहुत छोटा सा उपाय दिखता है, परंतु इसके चमत्कारिक लाभ के क्या कहने। रही बात गौमूत्र की, कुछ लोग इस पर ऑब्जेक्शन करना चाहेंगे, करेंगे भी, परंतु बताना चाहूँगा कि हमारे धर्म में गाय की और गौमूत्र की महिमा का वर्णन आपको बहुत से ग्रंथों में मिल जाएगा और अब तो वैज्ञानिक भी इसके लाभ की महिमा से अछूतित नहीं है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।